I.K. Associate के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। Income tax tax audit limit की चेंजेस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। For the financial year 23-24 assessment year 24-25 आपकी tax audit लिमिट्स जो रिवाइज हुई है उनको इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बजट 2023 में सेक्शन 44 एडी और 44 एडीए को रिवाइज किया गया है, यानी कि आपकी प्रेजेंटिव टैक्स लिमिट को रिवाइज किया गया है for the financial year 23-24 assessment year 24-25। और ये जो रिवाइज लिमिट है वो क्या रहेगी और इनकी कंडीशन क्या रहेगी वो देखते हैं। तो सेक्शन 44 एडी जो कि स्मॉल बिजनेस पर एप्लीकेबल है प्रेजेंटिव, तो लिमिट है 2 करोड़। तो हमारे प्रीवियस ईयर की अभी तक जो लिमिट थी वो है 2 करोड़। तो अब लिमिट जो रिवाइज कर दी गई है वो है 3 करोड़। और इसके अलावा जो साथ ही में 44 एडीए जो आपके प्रोफेशनल के लिए एप्लीकेबल है सेक्शन 44 एडीए, तो इससे पहले भी जो पुरानी लिमिट थी वो थी 50 लाख, इसको भी रिवाइज कर दिया गया है, वो हो गई अब 75 लाख। तो 44 एडी आपको पता है जो आप इनकम कैलकुलेट करते हैं 8% और 6%। 44 एडी में अगर आपके कोई डिजिटल ट्रांजैक्शन है तो 6% आपको दिखानी होती है, अगर नॉन डिजिटल ट्रांजैक्शन है तो आपको 8% दिखानी होती है। तो tax audit 44 एडी में जो पुरानी लिमिट थी वो 2 करोड़ से बढ़ाकर रिवाइज में 3 करोड़ कर दिया गया है और प्रोफेशनल के लिए 50 लाख थी उसको 75 लाख कर दिया गया है। बट ये तभी एप्लीकेबल होगी जब आपका 95% ट्रांजैक्शन ऑनलाइन मोड में होना चाहिए। 5% से ज़्यादा रिसिप्ट आपकी कैश में नहीं होनी चाहिए, तो 5% से कम की ही रिसिप्ट आपकी कैश में होनी चाहिए और 95% रिसिप्ट जो है वो आपकी ऑनलाइन मोड में होनी चाहिए, तभी ये एक्सटेंडेड लिमिट आप पर एप्लीकेबल होगी, अदरवाइज़ वो पुरानी लिमिट ही एप्लीकेबल हो जाएगी। तो इस बात को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। और जो नई लिमिट है इसकी क्या कंडीशन है वो हमने इस वीडियो में आपको बता दिया। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।